Hello guys, welcome to my channel Ram Technical Help. So guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपको विंडोज़ इंस्टॉलेशन के टाइम पर यहाँ पर ये एरर मैसेज देखने को मिलता है तो ये एरर मैसेज आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, कैसे इसको हटा सकते हैं और कैसे अपना जो विंडोज़ इंस्टॉलेशन है उसको कंप्लीट कर सकते हैं, हम लोग इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। सो गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो गाइज आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। जब भी हम लोग यहाँ पर विंडोज़ इंस्टॉलेशन कर रहे हैं तो हम लोगों को यहाँ पर ये एरर मैसेज आ जाता है। तो सबसे पहले गाइज आपको जानना है, ज़रूरी है कि यहाँ पर ये एरर मैसेज आपको आया क्यों है। जो आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप है उसके अंदर रैम लगा होता है, वो रैम अगर फॉल्टी है या फिर प्रॉपर स्टक नहीं होकर रखा है आपके सिस्टम के साथ, तो समटाइम आपको यहाँ पर ये एरर देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, पहले चेक करना है कि जो आपका सिस्टम है उसका रैम प्रॉपर लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। पहला मेथड तो ये हो गया कि आप अपना चेक कर लीजिए कि आपका रैम प्रॉपर सेट है या नहीं है। सेकंड मेथड में आपको क्या करना है, सेकंड मेथड में जो भी आपने पेन ड्राइव को बूटेबल बनाया है, ठीक है, जो भी आपका पेन ड्राइव बूटेबल है वो प्रॉपर बूटेबल है या नहीं है, तो आपको ये भी चेक करना है कि कहीं आपका जो आपने रैम जो बनाया है यूएसबी को बूटेबल, तो वो फॉल्टी तो नहीं है, तो आपको ये कंफर्म करना है। उसको एक बार दूसरे सिस्टम के साथ भी चेक कर सकते हैं, या फिर आप वापस से जो आपका पेन ड्राइव है उसको वापस से बूटेबल बनाकर एक बार वापस से चेक कर लीजिए। सेकंड मेथड ये हो गया। थर्ड मेथड के अंदर आपको क्या करना है, आपका अगर पेन ड्राइव भी बिल्कुल सही है जो आपने बूटेबल बना के रखा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जो पोर्ट के अंदर आपका पेन ड्राइव को लगा के रखा, मान लो ये आप पेन जो ये वाला है पोर्ट आप यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको एक बार पोर्ट चेंज करके देख लेना है कि कहीं ये पोर्ट में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है या फिर इसमें कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, तो आप पोर्ट भी चेंज करके देख लीजिए, आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो जाना चाहिए। सो गाइज, I hope कि आप समझ गए होंगे कि ये एरर आपको क्यों आया है और आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर गाइज आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.